सर ये जो मामला आया है हेपेटाइटिस वास्तविकता है क्या इसकी और क्या होना चाहिए इसमें?
देखिए, हेपेटाइटिस सी जो है डायलिसिस पेशेंट में उनका आम बात है कि उनमें कुछ लोग पॉजिटिव आ जाते हैं, लेकिन अचानक से हमारे पास कुछ मरीज आए हैं कि हमें दवा दो, चूँकि सरकार ने national hepatitis control programme launch कर दिया है और हम हेपेटाइटिस सी की फ्री दवा दे रहे हैं। ऐसे में हमारे पास यहाँ पर एक दिन बहुत सारे मरीज आए कि हमें 50 लोगों को हो गया है, जो कि जांच के बाद पता लगा है कि उनतीस हैं, 50 नहीं हैं, और हमें आप हेपेटाइटिस की दवा दो। तो हमने उनको ये बताया कि हमें ये एम्स से आपको दिलवानी पड़ेंगी, क्योंकि स्टेट नोडल ऑफिसर जो हैं वहाँ एम्स में बैठे हैं, हम यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का देख रहे हैं। तो उसमें क्या हुआ कि कुछ लोगों में, उसमें से एक व्यक्ति ने जब जांच कराई है एम्स से जो आई है, उसकी आरएनए की रिपोर्ट यहाँ से पॉजिटिव थी, वहाँ से नेगेटिव थी, तो उसको दवा आ, देने से मना करने पर ही ये ज़्यादा मामला प्रकाश में आया है, क्योंकि वो व्यक्ति और डायलिसिस के शायद लोग इस बात पर अड़े थे कि चूँकि इनका टेस्ट पॉजिटिव है, इनको दवा मिलनी चाहिए। अब हमारा मेन मुद्दा ये है कि अगर ये उनतीस मरीजों को एक साथ इनमें हेपेटाइटिस सी हुआ है, इनमें इसको और आगे कैसे रोकथाम की जाए, और इनको अगर दवा देनी है तो क्या ये सचमुच में सबके सब हेपेटाइटिस सी के पेशेंट हैं। तो हम चाहते थे कि इनकी जांच अगर ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट से हो जाए और रिकन्फर्म हो जाए कि हाँ इनको आरएनए पॉजिटिव है, तो हम इनको दवा मुहैया कराने की पूरी कोशिश करें। इस मामले में हम कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि हमारे यहाँ से तो सरकार जो है हेपेटाइटिस सी की दवा मुफ्त में दे रही है, और हमने तो जो यहाँ तक की जो जांचें हैं, मेरे ख्याल से एम्स में भी वो जांचें भी मुफ्त करेंगे। तो जिन लोगों को हेपेटाइटिस सी की दवा डायलिसिस सेंटर वालों ने लिखी है बाहर से, हम ये वो अगर हमारे पास आते हैं तो हम उनको भी दवा मुफ्त में मुहैया कराएंगे। लेकिन हमें ये जानना ज़रूरी है कि क्या उनका आरएनए सचमुच में पॉजिटिव है।